बस मैंने अब तय कर लिया है कि अब मैं तेईस साल की उम्र में रिटायरमेंट लूंगा। तो मैं सीधा जाऊंगा इस साइट पे, थोड़े एपीआईज को कनेक्ट करने के बाद अपना पूरा काम अब एआई पे छोड़ दूंगा। ये अब मेरे क्लाइंट संभालेगा और उनसे बात करेगा, सोशल मीडिया पे मेरे पोस्ट करेगा, मेरे ब्लॉग्स के एसईओ हो या मेरे यूट्यूब चैनल के नए प्लान्स हो कि क्या करना है, कैसे करना है, वो सारे नोटिफिकेशन ये मुझे भेजता रहेगा। बस मुझे यहाँ पर करना है हाँ या ना, और फिर मैं मालदीव में नहीं लक्षद्वीप में उगता हुआ सूरज देखूंगा।
उठ जा हिमांशु, चल दोपहर हो गई है बेटा।
AI Agents यही करते हैं।
AI agent.
AI agents.
AI agent. Agents.
AI agents.
Own agent.
सच बताऊं, आज जो तुम्हें ट्यूटोरियल्स बताए जा रहे हैं ना यूट्यूब पे कि ऐसे एआई बना लो, बिना कोड के एआई बना लो, ये कर लो, वो कर लो, वो सब डेमो दे रहे हैं तुम्हें, क्योंकि वो रियल बात तुम्हें नहीं बता रहे। रियलिटी ये है कि AI Agents जो हैं वो डोगो अर्जेंटीनो हैं टेक की दुनिया के। इन्हें मासूम और इजी समझने की गलती मत करना, तुम्हारा बैंक अकाउंट भी खाली हो सकता है इस भिड़ंत में। सबसे पहली बात, AI agent AI tool नहीं होते। एआई टूल्स यूजर के कमांड पे रिएक्ट करते हैं। आपने इनपुट दिया और उसके बाद वो उसे प्रोसेस करना चालू करेगा और आप तक आउटपुट पहुंचाएगा। लेकिन AI Agents को इनपुट की भी जरूरत नहीं पड़ती, ये खुद सीखते हैं, समझते हैं और फिर आपके लिए वही काम करके देते हैं। लेकिन कैसे? अब जैसे फॉर एग्जाम्पल ओपन एआई ने अपना एलएलएम मॉडल बनाया, यानी लार्ज लैंग्वेज मॉडल, जिसमें दुनिया जहान की नॉलेज है, और उसमें नए-नए मॉडल्स बनाना चालू किए, जैसे G P T four, G P T three point five, G P T four O, G P T four O mini. ये उस बेसिस पे डिसाइड किए जाते हैं कि ये मॉडल में कितना डेटा लगा हुआ है या कितने डेटा तक इसको ट्रेन कराया गया है। जितने ज्यादा इसको ट्रेनिंग कराई जाती है उतना मॉडल बढ़ता जाता है, अच्छा होता जाता है। अब हम ये मान सकते हैं कि ये जो एल एल एम्स कंपनी ने बनाए हैं ये एक आर्टिफिशियल ब्रेन है जिनसे हम नेचुरली बात कर सकते हैं। इसे हम कहते हैं natural language processing. इसके अलावा इन ब्रेन्स के पास अपने सेंटिमेंटल्स भी हैं, उस तरीके से हमने इसे ट्रेन किया है और जो भी हम इसे प्रॉम्प्ट देते हैं वो उसके हिसाब से समझ के हमें आउटपुट देता है। तो हम ये कह सकते हैं इन्होंने एक आर्टिफिशियल ब्रेन बनाया है। लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि ये ब्रेन जो है वो टास्क परफॉर्म नहीं कर सकता। अब तुम कहोगे ऐसे कैसे भाई, मैं इसको काम देता हूँ, ये मेरा टास्क खत्म करके देता है, मुझे कोड लेके देता है, मेरे लिए इमेजेस बनाता है, क्या बात कर रहा है तू? टास्क का यहाँ मतलब है आपके रियल वर्ल्ड में जो टास्क है वो नहीं कर सकता। अब फॉर एग्जाम्पल आप एल एल एम से कहोगे कि मेरे लिए टिकट बुक कर दे, तो वो करके थोड़ा ना दे देगा, वो आपको स्टेप्स बता देगा कि हाँ ये है, इस तरीके से आप टिकट बुक कर सकते हो। अब तुम ये समझ सकते हो कि ये चैट जीपीटी जो है या ये एल एल एम मॉडल जो है वो एक डब्बे के अंदर बंद है और इस डब्बे को ना इंटरनेट का एक्सेस है और ना ही किसी डेटाबेस का एक्सेस है। हाँ, एल एल एम्स इंटरनेट को एक्सेस नहीं कर सकते। आप कहोगे फिर ये बकवास बातें कर रहा है। एल एल एम को ट्रेन किया जाता है प्रीवियस डेटा के ऊपर, यानी इतने सालों में जो डेटा बना है उससे एल एल एम आपको आंसर्स देता है, इंटरनेट का यूज करके नहीं देता है। फिर इंटरनेट कैसे यूज होता है वो आगे इस वीडियो में आप जानोगे, लेकिन बेसिक बात यही है कि एल एल एम्स इंटरनेट का यूज नहीं, वो अपने हिस्टोरिकल डेटा का यूज करते हैं आप तक आंसर्स पहुंचाने के लिए। कंपनीज ने दस-दस साल तक उसे ट्रेन किया है उस चीज के ऊपर। अब दूसरी बात यह है कि ये आपके डेटाबेस से भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते। एग्जाम्पल के लिए ये देखो, अगर मैं इसे कहूँ कि इस वेबसाइट में कुछ चेंजेस कर दे तो ये नहीं कर पाएगा क्योंकि वो उस डेटा से लिंक नहीं है। तो हम ये चाहते हैं कि इस एलएलएम मॉडल जिसके पास अपना खुद का ब्रेन है उसको अपना डेटाबेस देके फिर वो हमारे लिए हमारे बिहाफ में काम करे, और यही हमारा ऑब्जेक्टिव होता है एक AI agent को यूज या बनाने के लिए। तो ये डेटाबेस आता कहाँ से है और AI agent इसको यूज कैसे करते हैं? अब जैसे एक यूजर ने एलएलएम को अपना इनपुट दिया और एलएलएम जो है उसके पास हमारा डेटा है, उसके पास हमारी इंफॉर्मेशन है जिसे हम टूल्स कहते हैं। तो जब तक वो टूल्स उस एलएलएम के पास नहीं होंगे, उसे ये पता नहीं होगा कि हमें इससे क्या करना है, क्या रीड करना है, क्या राइट करना है, तब तक वो हमारे लिए काम नहीं कर पाएगा। वो जो जनरल इन्फॉर्मेशन है वो हिस्टोरिकल डेटा से आपको दे सकता है लेकिन रियल टाइम में नहीं दे पाएगा। तो उसके लिए हमें टूल्स को कनेक्ट करना पड़ता है। अब ये टूल्स होते क्या है? ये टूल्स आपका डेटाबेस हो सकता है, एपीआई हो सकता है, जिससे वो इंफॉर्मेशन रियल टाइम में लेके आप तक पहुंचाता है अपने ब्रेन का इस्तेमाल करके। अब फॉर एग्जाम्पल मुझे कल दिल्ली से बैंगलोर जाना है, मुझे टिकट बुक करनी है, लेकिन मेरे पास वो टाइम नहीं है। मैंने अपने AI agent को बोला कि एक काम कर, जल्दी से कोई अच्छी सस्ती टिकट बुक कर, जिसमें डिस्काउंट विस्काउंट भी हो तो लगा लियो, और वो टिकट बुक करके मुझे भेज दियो पीडीएफ में। अपने AI agent को आपने ये टास्क दिया। अब हमने क्या किया, टिकट बुक करवाने के लिए उसको टिकट बुकिंग साइट का एपीआई दिया ताकि वो टिकट बुक कर सके। फिर उसके बाद हमने गूगल सर्च का एपीआई उससे जोड़ा ताकि वो गूगल पे सर्च करके डिस्काउंट कोड्स को पता लगा सके। पेमेंट एग्रीगेटर्स के भी एपीआई उससे कनेक्ट किए ताकि वो पेमेंट करके हम तक पहुंचा सके। तो वो एपीआई जो है वो वहां पर टूल का काम कर रहा है और फिर आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो पूरा करता है, आप तक टिकट पहुंचाता है। तो कहानी का सार ये बनता है कि एक एलएलएम जब एक टूल से कनेक्ट होता है तब वो एक AI agent बनता है। अब इस टूल में एपीआई जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगर इसको आपने समझ लिया तो आप दुनिया का कोई भी बेहतरीन से बेहतरीन AI agent बना सकते हो। अब ये एपीआई क्या होता है? अब मान लो जोमेटो स्विगी के पास खुद का मैप तो नहीं है यार, खुद की सैटेलाइट तो उन्होंने <laughs> लॉन्च नहीं करी है कि ऊपर जाएगी और फिर आपको दिखाएगी कि डिलीवरी वाले भैया कहाँ तक पहुँचे। वो क्या करते हैं, वो जाते हैं गूगल मैप्स के पास, फिर कहते हैं गूगल मैप्स अंकल आप एक काम करोगे, अपने कुछ फीचर्स मुझे उधार दोगे ताकि मैं अपने वेबसाइट में उसे यूज़ कर सकूं और पता लगा सकूं डिलीवरी वाला भैया कहाँ चले गए। तो गूगल मैप कहता है हाँ ले लो बेटा, मैं अपने ताले की तुम्हें चाबी देता हूँ जिसे हम कहते हैं एपीआई की। अब मेरे लॉकर में से तुम कुछ फीचर्स निकाल सकते हो उस एपीआई की से और अपने लिए यूज़ कर सकते हो, अपने हिसाब से उसे डिजाइन करके अपनी वेबसाइट पर लगा सकते हो। और फिर हमें जाके पता चलता है कि डिलीवरी वाले भैया अभी थोड़ा दूर हैं। तो वहाँ एपीआई एक चाबी है एक सर्विस को दूसरे सर्विस से कनेक्ट करने के लिए, क्योंकि गूगल मैप्स के पास वो डेटाबेस है, उनके पास सैटेलाइट्स है, तो वहां से आप वो एपीआई की ले सकते हो। ऐसे ही बहुत से साइट्स यूज करते हैं जिनके पास हजारों की तादाद में डेटाबेस है। अब फॉर एग्जाम्पल ओपन एआई के पास अपने खुद का दिमाग बनाया है, उन्होंने एलएलएम मॉडल बनाया है। एलएलएम के पास दुनिया जहान की नॉलेज है, उसको एक डोमेन के लिए यूज करना, वहां पर एपीआई की की जरूरत पड़ती है। अब ये पहले तय कर लो कि तुम्हें किसके लिए AI agent बनाना है, खुद के लिए या दूसरों के लिए। चलो एक फन फैक्ट बताता हूँ। आप एक सिंगल AI एजेंट पे बना सकते हैं, एक मल्टी AI Agent पे बना सकते हैं। अब सिंगल तो आपने अभी समझ लिया कैसे होता है, अब मल्टी कैसे काम करता है। अब जैसे मुझे एक किताब लिखनी है, उसके लिए मुझे रिसर्चर की जरूरत पड़ेगी, फिर स्क्रिप्ट राइटर, फिर स्टोरी टेलर, फिर फैक्ट चेकर, फिर पब्लिशर। इन सब लोगों की मुझे जरूरत पड़ेगी एक किताब को पब्लिश करने के लिए। अब मैं क्या करूंगा, एक एक एजेंट बनाना चालू करूंगा। एक एजेंट मेरा रिसर्च करेगा, वो रिसर्च का काम स्टोरी टेलर को देगा, स्टोरी टेलर वाला स्क्रिप्ट राइटर को देगा और फिर वो अपने फैक्ट चेक करेगा और फिर पब्लिश करेगा। तो AI Agent पूरा ये काम संभाल लेंगे। मल्टी AI Agents इन्हें हम कहते हैं, जो अपना काम अपने सुपीरियर को सबमिट करते हैं और अपने आप में ही कम्युनिकेट करते हैं और अपने आप को सुधारते भी हैं खुद। इसमें एंड में हम फीडबैक मॉडल लगा देते हैं, जिससे जो काम उसने किया है उसको वो और अच्छे से कर पाए। है ना कितनी इंटरेस्टिंग बात। इंटरेस्टिंग बात तो ये भी है कि मैंने अभी तुम्हें टाइप्स भी नहीं बताया AI Agent के। AI Agent के छह टाइप्स होते हैं, वो बता के मैं तुम्हें बोर नहीं करूंगा, वो तुम इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हो। अब मैं बताता हूं तुम्हें रियलिटी क्या है। अब जैसा मैंने आपको बताया कि एलएलएम को जब तक टूल नहीं मिलता वो AI Agent नहीं बनता। टूल यानी एपीआई या कोई डेटाबेस। अब वो जो एपीआई होता है, अगर कोई कंपनी एपीआई दे रही है तो वो फ्री में तो नहीं देगी। अब जैसे फॉर एग्जांपल ओपन एआई के जो मॉडल्स हैं उनकी जो एपीआई की इसके कॉस्ट हैं वो कुछ इतने हैं। जीपीटी फोर या ओ वन मॉडल के सबसे ज्यादा हाई रेट्स हैं और ज्यादातर लोग फोर ओ मॉडल को चूज करते हैं क्योंकि वो कंपेरेटिवली बहुत ही सस्ता मॉडल है और उसकी एपीआई की आपको सस्ते में मिल जाती है। लेकिन ये इतनी भी सस्ती नहीं है। अब यहाँ पर आपको कुछ सेंट्स में एपीआई की मिल जाती है। हाँ, फ्री में आप ले भी सकते हैं लेकिन यूज नहीं कर सकते। अगर मैं जीपीटी फोर ओ मिनी की एपीआई की लेता हूँ जो कि सबसे सस्ती एपीआई की है ओपन एआई की, हर एपीआई मॉडल के पास टोकन्स शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये टोकन्स क्या होते हैं, यानी कि एक AI Agent जब एलएलएम के पास अपनी रिक्वेस्ट भेजेगा या एलएलएम इसके पास रिक्वेस्ट भेजेगा तो वहां पर एक टोकन कंज्यूम होता है, उसे एक टोकन माना जाता है। तो अगर वो इनपुट टोकन है तो ढाई डॉलर आपको एक मिलियन टोकन्स का देना पड़ेगा। आप कहोगे यार अच्छा है, बहुत है। तो अगर आपका एजेंट दस हजार वर्ड हर दिन कंज्यूम कर रहा है तो यानी पंद्रह हजार टोकन्स के आसपास वो कंज्यूम कर रहा है। पर डे की कुछ इतनी आ जाती है, आउटपुट कॉस्ट इतनी आ जाती है और डेली की कॉस्ट आपकी इतनी बनती है, फिर भी जायज है। और मंथली कॉस्ट जो होगी वो अराउंड इतनी बन जाएगी। अब यहाँ पर दिक्कतें होना चालू होंगी। अब ये जो कॉस्ट निकल के आई है पर मंथ की, वो आपके फैक्टर्स पे डिसाइड होगी। जैसे आपके नंबर ऑफ यूजर्स कितने हैं, जितने ज्यादा यूजर उतनी ज्यादा हायर कॉस्ट होगी, क्योंकि एपीआई से कॉलिंग भी बहुत बढ़ जाएगी उस वक्त। अगर आप कोई एसईओ आर्टिकल लिख रहे हो तो वो कितनी लेंथ का लिख रहे हो उसके हिसाब से भी इनपुट आउटपुट कॉस्ट आपकी जज की जाएगी। अब एग्जाम्पल के लिए इसलिए लोग ज्यादातर जीपीटी 3.5 का यूज करते हैं क्योंकि वो अच्छा खासा मॉडल भी और सस्ता भी मिल जाता है। फोर ओ मिनी का भी इसलिए इस्तेमाल करते हैं, जिसमें लेंथ जो होती है आर्टिकल की वो थोड़ी कम रहती है। और अगर हिसाब लगाया जाए कि 100 यूजर्स आपके एजेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं या खुद ही आप इस्तेमाल कर रहे हो अपनी कंपनी के लिए 100 लोगों के लिए, तो उसका मंथली कॉस्ट 100 लोगों का कुछ इतना होगा, 1000 लोगों का इतना होगा और 10,000 लोगों का इतना होगा। तो अगर हम मोटा मोटा भी देखें एक इंडिविजुअल इंसान के लिए भी जो हर आर्टिकल को एक नहीं दो दो तीन तीन बार कहता है कि नहीं फिर से ट्राई करो, तो हर बार वो एपीआई कॉल जाएगी और वो हर बार नया आर्टिकल लिखेगा। तो यानी आपका अकेले का कॉस्ट भी पांच डॉलर से पचास डॉलर के बीच जाएगा और कहीं दो तीन जने और आ गए तो ये आंकड़ा 50 से 200 डॉलर्स तक भी जा सकता है। तो भले ही आपके पास एपीआई की का खजाना हो, आप उससे दुनिया की हर चीज कर सकते हो AI agent बना के, लेकिन वो कॉस्ट, वो कॉस्ट वो कहाँ से लाएंगे? अब फॉर एग्जांपल इस वीडियो से पहले मैं ट्राई कर रहा था मैं अपना एक AI agent बनाऊं जो पूरे इंटरनेट के YouTube channels, Twitter handles, Reddit post और जितना भी इंटरनेट पे पूरा सामान न्यूज का है वहां से ट्रेंडिंग टॉपिक्स उठाए मेरे हिसाब से, मेरे चैनल के हिसाब से, और मुझे हर वक्त अपने कैलेंडर पे एक नया आइडिया देखने को मिले जिसके लिए मुझे काम नहीं करना पड़ता टाइटल्स को ढूंढने के लिए। मैं चाहता था आप लोगों के लिए भी वो बनाऊं, और जब मैं बना रहा था उसमें मुझे दो तीन एपीआई की जरूरत थी। जैसे for example YouTube data API आपको प्रोवाइड करता है ताकि आप YouTube का डेटा उससे फैच कर सकें। गूगल सर्च एपीआई का भी आप यूज कर सकते हैं, गूगल पूरे इंटरनेट के ऊपर क्या ट्रेंड्स है उसका डेटा आइडेंटिफाई करने के लिए। अब उसमें मुझे जरूरत थी SEMrush के एपीआई की भी, क्योंकि भाई कॉम्पिटिटर भी तो होंगे ना मेरे, उनके हिसाब से भी वो पूरा एनालाइज करके हमें बताता कौन से नए कीवर्ड्स आए हैं, ये कीवर्ड ट्रेंडिंग है, ये अपॉर्चुनिटी मिस कर रहे हैं लोग, इसके ऊपर आप कैपिटलाइज कर सकते हो। वो सारी चीज़ें एजेंट मुझे बता देता। लेकिन SEMrush की एपीआई की, की कॉस्ट देखकर मैंने सोचा थोड़ा रुक जाता हूँ। और मज़े की बात यह है, भले ही मैं इसको खरीद भी लेता, भले ही सारे एपीएस लगा के मैं अपने AI agent को चालू भी कर देता, फिर भी वो रियल टाइम में मुझे डेटा नहीं दे पाता। वहां पर आपको बेसिक पाइथन कोड की नॉलेज होनी चाहिए, बेसिक। तो अगर देखा जाए तो एक कंप्यूटर साइंस का एक स्टूडेंट होने के नाते मुझे वो आना चाहिए, आता भी है, लेकिन एपीआई की तो मिले पहले। अगर आपको नहीं भी आते होंगे ना तो आज चैट जीपीटी आपको वो कोड्स लिख के दे देता है। अब इस वीडियो का फिर मतलब क्या है, हम कैसे बिल्ड कर पाएंगे फिर AI agent अगर हमें कोडिंग नहीं आती तो? क्रू एआई है, लैंग चेन है, और अगर जो मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आपको बताया, आपको सिर्फ डॉट से डॉट कनेक्ट करने हैं और आपका AI agent तैयार हो जाता है, जिसे हम नोड फॉर्मेशन भी कहते हैं। वो आप लैंग फ्लो एक टूल है उससे कर सकते हैं। आप लैंग फ्लो पे जाओगे तो आपको वहां पर फ्री टेम्पलेट्स भी मिल जाएंगे टूल्स के, जिसको आप कनेक्ट कर सकते हो और अपना मल्टी एजेंट टूल बना सकते हो। तो हमने ये तो सीख लिया कि AI agent कैसे काम करता है, क्या होता है, उसे कैसे बिल्ड किया जा सकता है, क्या चीजें हमें चाहिए बिल्ड करने के लिए, वो सब आपको अब पता है। तो अगर इस वीडियो पे एक लाख लाइक आ जाते हैं कहीं से गलती से, तो मैं पूरा एक AI agent from scratch बनाने की कोशिश करूंगा, या किसी के घर पे जाऊंगा, एक्सपर्ट के घर पे, वहां से सीखूंगा और आप तक पहुंचाऊंगा, ताकि आप अपना भी AI agent from scratch बना सकें। जब तक तुम एपीआई की के पैसे जोड़ देना। और ये वीडियो मत देखना जो तुम्हारे सामने है, क्योंकि फिर तुम्हारी रियलिटी जो है उससे मैच नहीं करेगी, तुम्हारा ईगो हर्ट हो सकता है। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।